हेलो विवार्ज हम आज चुननट के इसे बनाते हैं छोटा छोटा तो दिखाएंगे आज इसे चाप के साहर है इसे सब आपको मेटल्स के दुखान पर मिल जाएगा इसे ओला इसे नॉट है उसमें टाइट कर लेना सब पर उसके बाद आप सिलते जाएंगे खुद करेंगर चिर्फ चिलाएं करना हैं देखिए हम चिलाएं कर रहे हैं किसे उसे पीछे से चुननट हो रहा है कि इसमें कुछ मेher daí का काप नहीं है चाप करीदना है मैटल्स के दुकान पर मिल जाएगा है ताफ देक्छी आम चिलाए पहार आसानी शे चुननटि बन मेंगे Gulf M इसे चुन्नट हर किसी में डिजाइन के काम में जुरुत होता है जैसे चुन्नट बनाना है तो आप इसे चाप खरीद लना है असानी से बन जाएगा चुप एक्सिलाइश है चुन्नट बनने का दूसरा तरीका इसे कप्रा लेना है हम सोठे कप्रे में दिखा रह Museum पहले इसको अलकर साच च्लाइश करना च्रीणा है य Danke च्लाइश करने से पहले इसको फिर कर लेना लब ढिला कर लेना उसके बात च्लिधा लगाईए पुडा कपटा च्लालीजहीं ध्युक्तल पहला करके शिलाय कर लिया उसके बाद क्या करना है इसको निचे का जो शिलाय धगा है उसको निकालना है निचे का धागा उपर का शोर के शिप निचे का धागा निकलना है निकलके इसे खिषना है इसे खिषते जाएंगे के अपरा एक साथ चुन्नट होते जाएगा इसे खिष के आपको जितना पतला या ज्यादा चुन्नट चाहिए उसी के हिसाब से खिषना ज्यादा भी कर सकत बनाना है इसे बराबर करके चुन्नट बनते जाएगा चुन्नट बराबर करके बराबर है इसको उपर से एक शिलाय लगा लिजिए इसको निकालना जाए चुटा का प्रे में दिखाया लंबा करके बना सकते है इसे भी बन गया इसे उसी तरह बन गया चुन्नट लंबा भी बना सकते है प्रॉक में ऐसे जरूरत होता है गले के डिजैन पर बाजू में ऐसे फिल जरूरत होता है कि दूसरा भी बना लिया है कि दिसरा सुन नट कैसे बनाते है तिसरे तरीका दिखायेंगा सुई के मदद से कप्रा लेना ऐसे पीस जिसमें आपको बनवाना है कि इसे शिलाई लगाई है कि सुई ले लिजिए कि सुई के मदद से इसे छोटा छोटा जितना बड़ा चाहिए जितना छोटा चाहिए उसी के सबसे प्लेट्स डालते जाहिए इसे सोटा भी बना सकते है बड़ा भी बना सकते है मिडियम भी बना सकते है इसे आसान होता है बनाना तो इसी तरफ प्लेट्स बनाते जाहिए आसान होता है यह भी बन गया, इसे भी बना सकते हैं, तो तिसरा ले बन गया, इसे प्लेट्स बना सकते हैं,